ये हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। आज कौन प्रॉपर्टी खरीदेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ मिलेगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद की प्राप्ति करेगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन सेना में जाएगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। आपको सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है और किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आपके चारों तरफ प्रतिद्वंदी हो सकते हैं, लेकिन जो भी प्रतिद्वंदी हैं या विरोधी हैं सब परास्त होंगे। अनुभवी लोगों से सलाह लेके ही कोई नए प्रकार का कार्य करें और आज आपको अपने नए लोगों से सलाह लें। चिड़चिड़ापन से बचें, दूसरों पर क्रोध करने से बचें। सहयोगियों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और अपने अधिकार को लेकर के आप स्वतः काफ़ी परेशान रहते हैं, तो आप परेशान ना हो, सारा काम आपका संपन्न होगा। माली हालत अच्छी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, दूर देश की यात्रा होगी, पिता का सुख मिलेगा, पत्नी को नौकरी मिल सकती है, बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, किसी आम जन शख्स की बातों में ना आवे। जैसे कोई भी लोग क्या होता है किसी की बातों में आ जाते, तो आप इस तरीके से किसी की बातों में ना आवे। और उपाय क्या करना है, गरीबों की मदद करिए और आज अपने घर के सामने बाल्टी में जल इत्यादि रख दें और चिड़ियों के लिए दाना रख दें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपके परिवारजनों का, का काफ़ी सहयोग मिलेगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, माता पिता का सुख सहयोग सानिध्यता प्राप्त होगी। आज आप पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने काम धाम में लग जाएंगे। आज आपको बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रहा है। इस पर आज आपको क्या करना है कि काफ़ी सावधानी पूर्वक अपने कार्य को करना, तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है, स्ट्रेंजर पर भरोसा नहीं करना है। परिस्थिति आपके अनुकूल है, परिस्थितियों का लाभ लेने की जरूरत है। अपने संबंधों को मजबूत करें। नौकरी में आप अपने को थोड़ा सा मजबूती के साथ रहिए, आपके कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। तनाव थोड़ा मिल सकता है, लेकिन ध्यान रखें कि आज आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र कर सकता है, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे और जितने भी विरोधी हैं, रोग हैं, शत्रु हैं, सब परास्त होंगे। तो देखा जाए तो यह कालखंड आपके लिए काफ़ी अच्छा चल रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी है कि आज आपको अपनी पढ़ाई को लेकर के खिलवाड़ नहीं करनी है, गंभीरता से अपनी पढ़ाई को करें। उपाय क्या करना है, गरीब और अनाथ लोगों की मदद करें, खाना खिला दें। हो सके तो अगर कोई व्यक्ति बहुत दुखी है, दीन है, तो हो सके तो उसको दान भी करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है नारंगी, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, अगर आज आप किसी दुविधा में न रहें, द्वंद्व में रहना आपको नुकसान पहुंचा सकता है। समाधान जो भी है, समस्या का समाधान ही इसका मूल कारण है। कई बार क्या होता है कि आप बेवजह परेशान होते हैं, अंदर कुछ है बाहर कुछ है, दिखाते कुछ हैं, इस तरीके से आप हैं तो बेसिकली बहुत सीधे और सरल, लेकिन कॉम्प्लिकेशन में पड़ जाने से आपको काफ़ी दिक्कत हो रही है। तो कॉम्प्लिकेशन से निकलिए। अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है तो बड़ों की राय माने। आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। धन की स्थिति अच्छी होगी, पिता का सुख मिलेगा, स्वास्थ्य संबंधियों सुधार होगा और प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के आपके काफ़ी प्रगति होगी। नए प्रकार का व्यवसाय कर सकते हैं, नौकरी मिलने की भी संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी है कि आपको आज यात्रा करने से बचें। उपाय क्या करना है? भगवान शिव की पूजा करना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जप करें और भगवान भोलेनाथ को क्या करें कि आप दूध है, बेलपत्र है, चावल है, अर्पित करें और ओम नमः शिवाय मंत्र का कम से कम 24 बार एक माला जप जरूर करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है मैरून, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपको अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाने की जरूरत है। जितना पॉजिटिव सोचेंगे उतना ही पॉजिटिव करेंगे। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा और आज आपको बड़ी सफलता मिलने का योग बन रहा है। दूर देश की यात्रा हो सकती है। विद्यार्थियों के लिए, उनके करियर के लिए समय गोल्डन चल रहा है। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के आपके घर में थोड़ी विवाद की स्थिति हो सकती है। माता पिता का सुख मिलेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। फाइनेंशियल मामले आज आपके काफ़ी अच्छे होंगे। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी है कि अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? आज आप क्या करें कि हरा वस्त्र दान करें और लाल रंग का कोई भी वस्तु दान कर सकते हैं। लाल रंग के गाय को रोटी गुड़ खिला सकते हैं। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको नए व्यापार एवं व्यवसाय करने का अवसर मिलेगा। व्यवसायिक की स्थिति मजबूत होगी और अनेक प्रकार के व्यवसाय से धन लाभ होने की संभावना बन रही है। आज आपको व्यापार के क्षेत्र से बड़े पैमाने पर अप्रत्याशित रूप से लाभ होगा और नए तरह के व्यवसाय खोलने का भी अवसर मिलेगा। साहित्यिक क्षेत्र से आज आपको काफ़ी बड़ी सफलता मिलेगी। यश पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। आपका समय बहुत कीमती चल रहा है, समय का सदुपयोग करिए। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा हो तो आपको सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। कोई भी कार्य करते हैं तो सोच समझ करके करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना? भगवान भोलेनाथ की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा और ओम घृणी सूर्यान्वय इस मंत्र का जप करना आपके लिए ठीक रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है मैरून, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको लेखन कार्य से धन लाभ मिलेगा। साहित्यिक क्षेत्र में आज आपकी काफ़ी ख्याति मिलेगी। परिस्थिति आपके अनुकूल है।
आज आपके जो विरोधी भी हैं आपके लिए फेवरेबल होंगे। कई महत्वपूर्ण कार्यों से लाभ मिलेगा। आज आपको सम्मान प्राप्त होने की संभावना बन रही है। भूमि भवन खरीद सकते, इसका प्रबल योग बन रहा है। संतान से संबंधित जो सुख है वो मिलने की संभावना बन रही है। परिस्थितियां अनुकूलता लिए हुए है। विद्यार्थियों के लिए कालखंड काफ़ी अच्छा है और परिस्थितियां अनुकूल है। रोग और शत्रु परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करें। उपाय क्या करना है, चींटियों को आटा और गुड़ जरूर खिलावें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक और लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपकी जो भी समस्याएं हैं समाप्त होगा और समस्याओं का समूल समाधान होने की संभावना बन रही है। आज आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे। पिता का सुख मिलेगा। नए तरह के कार्य करने की संभावना बन रही है। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से अगर मैं अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए बड़े पैमाने पर लाभ होगा। पदोन्नत होने की संभावना बन रही है और आज आपको अचानक यात्रा हो सकता है, यात्रा से धन लाभ होगा और कोई भी नया कार्य कर सकते हैं। माता पिता का सुख मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, भावुकता में बह के कोई भी कार्य न करें या भावुकता में बह के कोई निर्णय न लें। उपाय क्या करना है, आज आपको उपाय ये करना है कि चंद्रमा को अर्घ दें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको बड़े पैमाने पर धन लाभ होते हुए दिख रहा है। प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने का अवसर मिलेगा। चिर प्रतीक्षित कार्य संपन्न होंगे। आज आपको नई नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। कोई विरोधी जो है आपके पीछे पड़ेगा, परास्त हो जाएगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे और जो भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। पदोन्नत का भी योग बन रहा है। भाग्य से सारे कार्य संपन्न होंगे। भाग्य अनुकूलता लिए हुए है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी और कई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। आज आपका भाग्य अनुकूल है। भाग्य से आपके सारे कार्य संपन्न होंगे। आपके कार्य क्षेत्र में परिवर्तन की संभावना बन रही है। सरकार से लाभ मिलेगा और आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होने की संभावना बन रही है। कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी मिल सकती है। फाइनेंशियल मामलों में आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, अपनी क्षमता को पहचाने। उपाय क्या करना है, काला चना मंदिर में दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। आइए बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे। आप अपने आत्मबल और आत्मविश्वास पर काफ़ी प्रगति करेंगे। विवादों से थोड़ा बचने की जरूरत है। आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा। धन की स्थिति शानदार होगी। परिवार में कुछ नए कार्य हो सकते हैं। शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। पुस्तक लेखन से या ग्रंथ लिखने से धन मिलेगा और विदेश यात्रा हो सकती है। आयात निर्यात से धन मिलेगा। अकारण मन थोड़ा तनाव में हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, असहाय को वस्त्र दें और खाना खिलावें।
शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखने का बहुत सेंसिटिव है, छोटी छोटी बातों को लेकर परेशान हो जाते हैं, तो उतावलेपन में कोई कार्य न करें और आत्मसम्मान से कोई समझौता न करें। अपने मन को नियंत्रण में रखें। पदोन्नत का युग बन रहा है, गुस्से पर कंट्रोल करें और लेखक इत्यादि अगर हैं, ग्रंथ लिखना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। लेखन कार्य में रुचि बढ़ेगी, आप ग्रंथकार हो सकते हैं और कई महत्वपूर्ण कार्य करने से आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और माता पिता का सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी बरतने के अपने गुरुजन की सलाह से ही कोई नया कार्य करें। उपाय क्या करना है? पीपल पर काले तिल के साथ जलाभिषेक करना आपके लिए उचित रहेगा। और शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा, संतान की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा, अन्य प्रकार के कार्य संपन्न होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है, आय के संसाधनों में वृद्धि होगी और आय के नए प्रकार के स्रोत प्राप्त होते हुए दिख रहा है। अगर आज आप अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो अच्छा कर सकते हैं, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, व्यापार में बढ़ोतरी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा और जो प्लान करेंगे उसमें आपको अप्रत्याशित रूप से सफलता मिलेगी, माली हालत सशक्त होगी। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी आपको ये बरतनी है कि दूसरों के कार्यों में दखल अंदाजी न करें। उपाय क्या करना है? आज आप क्या करें कि चिड़ियों को दाना पानी बाजरा जरूर खिलाएं, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। संतान का मनोबल बढ़ाना आपके लिए अच्छा रहेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन श्रेष्ठकर है। अपने संतान को उत्साहित करें, उसकी आलोचना न करें और किसी का विरोध करने से बचें। आज आपके जो भी विरोधी हैं या षड्यंत्रकारी हैं सब ध्वस्त होंगे, परेशानी आपकी दूर होगी, गुप्त शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है, परिश्रम से धन लाभ होगा, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंड से धन लाभ मिलेगा। आपको आज एजुकेशन में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है कि अपने स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें और दिल के बजाय दिमाग की बात सुनें। दिमाग से निर्णय लेना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? ओम श्री गुरुवे नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 27 जून 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब प्रोग्रेस करिए, आगे बढ़िए और आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन उनका मूलांक होता है नौ।
तो खास तौर से 9, 18, 27 तिथि के जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है नौ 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 नंबर अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण होता है। जो नौ नंबर वाले लोग हैं या वर्ष उनके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छा रहेगा। प्रगतिवादी सोच होगी, प्रगति करेंगे, भूमि, भवन, वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा, विदेश जाने का अवसर मिलेगा, पुस्तक लिख सकते हैं, किताबें लिख सकते हैं, चतुर्थिक विकास से मन प्रसन्न रहेगा। देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अनुकूलता लिए हुए रहेगा। जनवरी से लेकर के जून तक का कालखंड आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। धन की स्थिति अच्छी होगी, प्रगति होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, विरोधी ध्वस्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे, प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने का अवसर मिलेगा। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, माता जी के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है। पुनः जून से लेकर के जुलाई तक का कालखंड, जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, दूर देश की यात्रा और चतुर्थ विकास से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्सा नहीं करना है, मन पर नियंत्रण रखना है, छोटी छोटी बात को लेकर परेशान न हो। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत आपको भगवान विष्णु जी की आराधना करिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज है दिन गुरुवार। जो गुरुवार का दिन होता है बड़ा महत्वपूर्ण होता है, खासतौर से देव गुरु बृहस्पति का दिन है और आज के दिन भगवान विष्णु जी की और माता लक्ष्मी जी की आराधना की जाती है। आज अपने हेल्थ वेल्थ को लेकर के, धन को लेकर के और पढ़ाई लिखाई करियर को लेकर के थोड़ा थोड़े छोटे छोटे उपाय करें तो आपका जीवन शानदार हो सकता है। आप क्या करें कि जब प्रातः काल उठें, दैनिक क्रियाक्रम करने के बाद आप जब स्नान करते हैं तो स्नान जब करते हैं तो बाल्टी में एक चुटकी हल्दी का डाल के तब आप स्नान करें, आप देखेंगे कि आपकी परेशानियां दूर होंगी। चावल को पीले रंग में रंग लीजिए और उसको एक पोटली में बांध लीजिए और अपने तिजोरी में डाल दीजिए। इससे उत्तरोत्तर आपकी माली हालत अच्छी होगी और आप प्रगति करेंगे। एक कमल का पुष्प ले लीजिए और कमल का पुष्प माता लक्ष्मी जी को चढ़ाइए और ओम श्रीम श्री नमः इस तरीके से एक माला जप करें, आप देखेंगे कि आपकी माली हालत अच्छी होगी। जिन जातकों की शादी विवाह में दिक्कत हो रही है वो क्या करें कि केले के पेड़ का सात परिक्रमा लगावें और उस पर हल हल्दी, चावल, चावल को पीले रंग में रंग लीजिए और क्या करें कि चना वहाँ केले के पेड़ के पास चढ़ावें, कम से कम 21 बृहस्पतिवार करें और सात परिक्रमा लगावें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करें। आप देखेंगे इक्कीस बृहस्पतिवार पूर्ण होते होते आपकी शादी संपन्न हो जाएगी। जिनके संतान नहीं हो रहा है उनके लिए अगर इक्कीस बृहस्पतिवार व्रत रहते हैं तो उनको होनहार संतान की प्राप्ति होगी। तो छोटे छोटे मैंने उपाय बता, अगर ये करते हैं तो आपका जीवन शानदार हो जाएगा और आपके लिए काफ़ी उपलब्धियों के लिए होगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस बात जितना ही। कल फिर इसी में इसी वक्त मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।